नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Indian dish by dev में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ टिप्स के साथ चाय। सर्दियों का सीजन है, अक्सर हम थोड़ी थोड़ी देर में चाय पीते रहते हैं, लेकिन बार बार चाय पीने से अपच और गैस की समस्या हो जाती है। तो आज मैं कुछ ऐसी टिप्स बताने वाली हूँ ताकि आप चाय भी पिए और गैस भी ना बने। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इस चाय को बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक कप पानी ले लूँगी, क्योंकि मैं यहाँ पे एक कप चाय के हिसाब से बनाऊँगी। आप अगर दो कप चाय के हिसाब से बनाएं तो दो कप पानी का इस्तेमाल करें। आप देख सकते हैं हमारे पानी में अच्छे से बॉयल आ चुके हैं। अब हम यहाँ पे एक चम्मच चाय पत्ती का इस्तेमाल करेंगे। गैस को हम फुल रखेंगे ताकि चाय पत्ती के साथ में पानी बहुत जल्दी उबल आ जाए। जब पानी में उबल आ जाएगी तब हम यहाँ पे अदरक यानी एक इंच अदरक को ये जो बारीक वाले हिस्सा है इससे घिस कर डाल देंगे। आप चाहे तो कूट कर भी डाल सकते हैं। साथ में हम यहाँ पर लेंगे दो इलायची। इलायची अभी आप देख सकते हैं साबुत है, लेकिन इसे हम कूट कर डालेंगे, इससे इसका जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया निकल कर आती है। तो देख सकते हैं हमने इलायची को कूट लिया है। इसके साथ ही हम यहाँ पर एक लौंग डाल देंगे। अगर आपको लौंग का फ्लेवर अच्छा नहीं लगता तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे उसी कप से आधी कप दूध ले लेंगे। मैंने यहाँ पे फुल क्रीम वाले दूध लिए है, आप चाहे तो लो फैट भी ले सकते हैं। अब हम यहाँ पे एक चम्मच चाय मसाला डाल देंगे। एक चम्मच, ये बहुत ही छोटा चम्मच है, यानी बड़ी चम्मच से ले तो एक चौथे चम्मच यानी दो चुटकी जितना। अब हम चाय को डेढ़ मिनट तक मीडियम गैस पर और पका लेंगे। उसके बाद में एक कप चाय में दो चम्मच चीनी का इस्तेमाल करूंगी। अगर आप कम मीठा खाते हैं तो एक चम्मच या फिर डेढ़ चम्मच इस्तेमाल करें। मीठा आप अपनी आवश्यकता के अनुसार लें। चीनी डालने के बाद में चाय को हमें धीमे गैस पर चार मिनट तक और पका लेनी है, यानी हमें टोटल चाय बनने में आठ से नौ मिनट का समय लग जाएगा। चार मिनट बाद में आप देख सकते हैं चाय के कलर कितना बढ़िया आया है और साथ ही ये बिल्कुल झाग वाली चाय है। ये जो थरी वगैरह में बनती है ना, ये इसी तरह से बनती है, लगातार इसे पकाते रहते हैं। अगर आप बड़ा गोल वाले चम्मच है तो आप उसका इस्तेमाल करके इसे इस तरह लगातार गोल गोल चलाते रहे या फिर फाइबिन को भी गोल गोल हिला सकते हैं। इससे भी चाय जो है अच्छी तरह लगातार पकती रहेगी। तो जी हमारी चाय तैयार है। चाय के साथ मैं यहाँ पर लूँगी पपड़ी, यानी जो आटे से बनते हैं ना मठरी जिसे बोलते हैं, वो वाली पपड़ी। ये शुद्ध आटे की बनी हुई है। आप चाहे तो बिस्किट भी ले सकते हैं। खाली पेट चाय कभी नहीं पीना चाहिए। खाली पेट चाय पीने से गैस बनती है। अब हम यहाँ पे दूसरी तरह की चाय बन रहा है। इस चाय में गैस तो बिल्कुल ही नहीं बनती क्योंकि प्योर दूध से बनती है। यहाँ पे मैं एक कप चाय के हिसाब से बनाऊंगी। मैं यहाँ पे फुल क्रीम वाली एक कप दूध ले रही हूँ। दूध जब एक बार बॉयल आ जाए, आप देख सकते हैं ये गर्म हो चुके हैं अच्छी तरह, तब हम इसमें अदरक घिसकर डालेंगे। अगर पहले डाल देंगे तो कई बार दूध हमारी फटने की चांस रहती है। तो मैं यहाँ पे सेम प्रोसेस है, एक इंच अदरक के टुकड़ा को घिस कर ले लूँगी। आप चाहे तो कूट कर भी डाल सकते हैं।
साथ में हम यहाँ पर लेंगे दो इलायची। इलायची को हर बार की तरह फोड़ के लिए डालेंगे, इससे फ्लेवर अच्छी आती है। अगर आपको इलायची का फ्लेवर अच्छा नहीं लगता तो आप उसे स्किप कर दें। हमने इलायची को फोड़ लिया है, अब हम इसे भी डाल देंगे। इसके साथ ही हम यहाँ पर एक चम्मच यानी एक चौथाई चम्मच जितना चाय के मसाला डाल देंगे। हम यहाँ पे मीडियम गैस करके चार मिनट तक धीमे गैस पर पका लेंगे। और हम जो चाय बना रहे हैं ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग चाय है। अगर आपको हल्का लाइट पसंद है तो आप मसाला की मात्रा कम कर दें। अब हम इसमें एक चम्मच चाय पत्ती इस्तेमाल करेंगे। चाय को चम्मच की सहायता से अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो बड़ा वाला जो गोल चमचा है ना उससे भी मिला सकते। अब हम यहाँ पे एक कप चाय में एक चम्मच चीनी का इस्तेमाल करेंगे। आप अगर मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप डेढ़ चम्मच चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप मीठा अपने हिसाब से ले। अब हमें गैस को धीमा करके चाय को पाँच मिनट तक पका लेना है। पाँच मिनट बाद में आप देख सकते हैं चाय का जो कलर है कितना गाढ़ा और कितना यमी लग रही है और साथ ही क्रीमी भी लग रही है। चाय के ऊपर हल्की सी मलाई की परत भी जम चुकी है। तो चलिए आप इसे छान कर तैयार कर लेते हैं। तैयार है हमारे चाय। आप इसे पकोड़े, बिस्किट किसी के भी साथ पी सकते हैं।